हेलो स्टूडेंट, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की मैथमेटिक्स सीरीज़ में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम भिन्नों का जोड़, घटाना, गुणा और भाग करना सीखेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि भिन्नों को जोड़ा कैसे जाता है। तो जैसे आप यहाँ पे पहले पार्ट में देख दिख रहा होगा कि इनको हमें जोड़ना है। अब जैसे एग्जाम्पल के लिए देखो, कोई भी नंबर अगर मैं लेता हूँ, मान लीजिए एक नंबर मैंने ले लिया तीन और दूसरा नंबर ले लिया दो। तो अगर हमें इनको आपस में जोड़ना है तो हम ऐसे करके डायरेक्ट जोड़ते हैं ना कि तीन और दो कितना होता है, पाँच होता है। जबकि अगर मैं इसको इस फॉर्म में लेके आऊँ तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा बटे में कुछ नहीं है तो बटे में कुछ नहीं है तो एक मानते हैं ना, और यहाँ पे भी बटे में कुछ नहीं है तो एक मानते हैं, और यहाँ पे भी देखो बटे में कुछ नहीं है तो एक मानेंगे। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा हमने डायरेक्ट कैसे जोड़ा, क्योंकि यहाँ पे हर समान था, यहाँ पे भी एक है, यहाँ पे भी एक है। तो इसी रेफरेंस का यूज़ करके हम इन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। यानी हमें क्या करना होता है, इनमें हर समान करना होता है। अगर अगर हमारा हर समान हो गया तो हम अंश को डायरेक्ट जोड़ सकते हैं। ये चीज़ हमें यहाँ से पता लगी। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा हर में पाँच है और यहाँ पे सात है। तो पहले इनका हर समान करना होगा। अब आप यहाँ पे कुछ भी कर सकते हैं, गुणा भाग कुछ भी कर सकते हैं, केवल हमें क्या करना है, हर समान करना है। अब कैसे करेंगे, जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा सात है, तो अगर मैं इस सात का गुणा यहाँ पे कर दूँ तो देखो ऐसे ही तो गुणा नहीं कर सकते हैं, तो इसका मतलब गुणा यहाँ पे भी करना होगा। अब इससे देखो क्या फ़ायदा होगा, इससे मैं इसको कैंसिल कर सकता हूँ तो यही संख्या मुझे वापस मिलेगी। तो फ़ायदा क्या होगा कि हर समान हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, देखो ये वाली संख्या का गुणा यहाँ कर दिया, अब यहाँ पे पाँच है तो इसका गुणा यहाँ कर दो, ठीक है, तो यहाँ पे भी करना होगा। अब अगर मैं इनको गुणा करता हूँ तो देखो क्या हो जाएगा, सात तीन इक्कीस, फिर सात पंजे पैंतीस, बीच में प्लस है तो यहाँ पे भी प्लस, पाँच दूनी दस और सात पंजे पैंतीस। अब आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि इनका हर समान हो गया। जैसे ये वाला मतलब ये वाला मेथड था, ये वाला हमने जोड़ा था तो सेम टू सेम वही चीज़ बन गई ना। यहाँ पे एक है, यहाँ पे पैंतीस है, फ़र्क वही है। अब आपको दिख रहा होगा कि हर में जो संख्या थी वो हमने इसके हर में लिख दी, तो यहाँ पे हर में पैंतीस है तो वो हम यहाँ पे लिख देंगे। अब जो अंश है इसको हम डायरेक्ट जोड़ सकते हैं, तो इक्कीस प्लस दस देखो कितना हो जाएगा, ये ये हो जाएगा इकतीस बटे में पैंतीस। तो बस यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो ऐसे हम क्या कर सकते हैं, एक भिन्न में किसी भी भिन्न को आपस में जोड़ सकते हैं, ठीक है। और इसी के बदले यहाँ पे प्लस की जगह माइनस होता, यहाँ पे माइनस होता तो हम माइनस करते हैं, तो वो हम आगे सीखेंगे। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट होता है। तो जैसे अब देखो दूसरा क्वेश्चन, तो इसमें भी हर हर में समान करना है, तो इसके लिए क्या करेंगे, जैसे अभी मैंने यहाँ पे बोला कि इसका गुणा यहाँ पे कर दो, तो यहाँ पे चार का गुणा करेंगे तो यहाँ भी करना होगा, यहाँ पे दो है तो यहाँ पे दो का गुणा करेंगे तो यहाँ भी करना होगा। अब इससे क्या होगा, ये हो जाएगा तीन चक्कू बारह, ये हो जाएगा चार दूनी आठ प्लस पाँच दूनी दस और चार दूनी आठ। अब आपको यहाँ पे दिख रहा होगा हर समान हो गया। अब हर समान होने का मतलब ये जो हर में जो संख्या है उसको यहाँ पे लिख दो, फिर बारह प्लस दस करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, बाईस बटे में आठ। अब देखो बाईस बटे में आठ आ रहा है। अब देखो ये संख्या किसी से कट रही है क्या? दो से कट सकती है। यहाँ पे भी दो का भाग जाएगा, यहाँ पे भी जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा चार और यहाँ पे हो जाएगा ग्यारह। तो ग्यारह बटे में चार हमारा आंसर हो जाएगा। देखो एक तरीका तो ये है कि इसको डायरेक्ट इसका गुणा यहाँ कर दो, फिर इसका गुणा यहाँ कर दो, तब सॉल्व कर दो। अब दूसरा तरीका क्या होता है, देखो नंबर तो ऐसे नहीं हो सकता है ना कि हर बार ऐसे भिन्न हमें मिल जाए कि जिसमें नंबर छोटे छोटे दिए हों। ऐसे भी हो सकता है कि नंबर बड़े बड़े दिए हों। तो तब हमें क्या करना है, इनका हमें एलसीएम लेना है। जैसे दो और चार आपको दिख रहा है कि इसका एलसीएम, एलसीएम मतलब लॉसो लेना है, ठीक है। तो इनका लॉसो कितना आएगा, देखो दो और चार का जैसे लॉसो आपने छोटी कक्षा में पढ़ा होगा, ऐसे निकालते हैं कि पहले दो का ट्राई करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा एक, यहाँ पे हो जाएगा दो, फिर दो का ट्राई करेंगे यहाँ पे होगा एक, यहाँ पे हो गया एक। तो देखो जब तक हमें तब तक इनको भाग करते रहना है जब तक एक एक ना आ जाए। तो दो और दो मतलब दो गुणा दो, तो चार इनका क्या आ गया, लॉसो आ गया। तो चार जो लॉसो आया उसको हम हर में लिख देंगे, ठीक है। अब देखो इसको मैं चार कैसे बना सकता हूँ, इसको चार कैसे बना सकता हूँ कि अगर मैं इसको दो से गुणा करूँगा तो चार बन जाएगा। तो यहाँ पे दो से गुणा किया तो यहाँ पे भी करना होगा, तो वही चीज़ आ रही है, चार हो गया, यहाँ पे छः प्लस पाँच, तो छः और पाँच कितना हो जाएगा, ग्यारह बटे में चार। तो यहाँ पे देखो डायरेक्ट आ रहा है, ठीक। तो या तो ऐसे करो या ऐसे करो, बात एक ही है, लास्ट में हमें आंसर एक ही मिलने वाला है। तो ठीक है। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन है तो इसमें बटे में कुछ नहीं है तो एक मानते हैं ना। अब यहाँ पे आठ है तो इसको आठ बनाने के लिए यहाँ पे आठ से गुणा करना होगा, तो ये हो जाएगा आठ चौकू बत्तीस प्लस सात और बटे में हो जाएगा आठ। अब इसको जोड़ेंगे तो सात आठ नौ यानी थर्टी नाइन बटे में आठ हमारा आंसर हो जाएगा। अब इसको और छोटा, ये किसी से भी नहीं कट रही ना तो ये संख्या ना ये वाली, तो किसी भी एक नंबर से नहीं कट रही है, तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। तो ये तो हो गया इसका पहला टाइप। अब इसका दूसरा टाइप ये वाला है कि अगर तीन नंबर हमें दिए हैं तो कैसे करेंगे। तो तीन नंबर करना सेम टू सेम वही है कि एक तरीका ये है कि एलसीएम ले लो। अब देखो एलसीएम किस किस का लेना है, देखो हर में हमें दिया है दस, पाँच और दो, इनका हमें एलसीएम लेना है। तो इनका एलसीएम कितना आएगा, दस इनका एलसीएम आएगा। एक ऐसे करना है तो डायरेक्ट करना है तो ऐसे करेंगे। अगर आपको नहीं पता कि एलसीएम कितना आएगा इनका, इसमें दिक्कत हो रही है, तो ये वाला तरीका, पहले देखो दो का भाग जाएगा तो यहाँ पे होगा पाँच। अब इसमें नहीं जाता है तो ये संख्या यहीं पे उतारेंगे, जिसमें भाग नहीं जाता तो उस संख्या को ऐसे उतार दो, इसमें जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा एक। फिर अब देखो किसी भी संख्या का नहीं जाएगा, केवल पाँच का जाएगा तो यहाँ पे भी एक, यहाँ पे भी एक। अब इसमें नहीं जा रहा है तो ये संख्या जैसी थी वैसे ही उतार दी। तो सब में देखो एक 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 आ गया, तो आपको दिख रहा होगा दो गुणा पाँच यहाँ पे आ रहा है, तो दो गुणा पाँच मतलब दस इनका एलसीएम हो गया। एक तरीका तो ये है। अब अगर ट्रिक के माध्यम से इनको सॉल्व करना है तो ऐसे करते हैं, जैसे मैंने बताया होगा पहले ही कि जो सबसे बड़ा नंबर है, जैसे इसमें सबसे बड़ा नंबर दस है तो दस को एलसीएम मान लो। अब हमें ये चेक करना है कि पाँच इस बड़े वाले नंबर में मौजूद है कि नहीं है। तो देखो इसको चेक करेंगे, देखो ये तो हमने निकाल दिया ना कि सबसे बड़ा नंबर है ये यहाँ पे आ गया। अब इसको चेक करना है तो देखो इसमें मौजूद है, क्यों? क्योंकि दस को लिख सकता हूँ मैं दो गुणा पाँच, तो देखो पाँच इसमें मौजूद है, ठीक है। अब दो इसमें मौजूद है कि नहीं है, तो दो इसमें मौजूद है, तो आपको दिख रहा होगा कि दस ही हमारा आंसर आएगा। जैसे एग्जांपल के लिए अगर अगर मान लीजिए मुझे आठ, छः और बारह, इनका अगर मुझे एलसीएम निकालना है तो सबसे पहले सबसे बड़ा नंबर लेंगे। तो देखो सबसे बड़ा नंबर इसमें बारह आ रहा है। अब मुझे ये चेक करना है कि बाकी ये दो नंबर बचे ना कि इसमें आठ मौजूद है कि नहीं है। अब देखो बारह को मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि चार गुणा तीन और आठ को लिख सकता हूँ चार गुणा दो। तो आपको दिख रहा होगा कि चार यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है। यहाँ पे किसकी कमी है? दो की कमी है, तो इसको दो से गुणा कर दो। पहली चीज़ तो ये हमने कर दी। उसके बाद हम चेक करेंगे कि छः इसमें, इस पूरे में मौजूद है कि नहीं है। तो आपको दिख रहा होगा कि छः को मैं तीन गुणा दो लिख सकता हूँ। अब देखो यहाँ पे तीन भी मौजूद है, दो भी मौजूद है, मतलब यही हमारा एलसीएम हो जाएगा। तो कितना होगा? तीन चौको बारह दूनी चौबीस। तो इन सब का एलसीएम हो जाएगा चौबीस। और आप इस मेथड से भी निकालेंगे तो चौबीस ही आएगा। तो ये दो तरीके मैंने आपको बता दिए एलसीएम निकालने के। तो यहाँ पे भी आपको दिख रहा होगा दस एलसीएम आ गया। अब देखो इसको मुझे दस बनाना है तो ये तो ऑलरेडी दस है, इसको दस बनाना है तो दो से गुणा करेंगे तो ऊपर भी करना होगा, और इसको दस बनाना है तो पाँच से गुणा करेंगे तो यहाँ पे भी करना होगा। अब इन सबको देखो बटे में तो सबके दस हो गया, तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट दस लिख सकता हूँ। अब अंश में हो रहा है सात प्लस दो दूनी चार प्लस पाँच तीन पंद्रह। अब पंद्रह और चार कितना होगा? उन्नीस और सात छब्बीस। तो ये हो जाएगा छब्बीस बटे में दस। अब छब्बीस बटे दस का मतलब इसको दो से काट सकते हैं तो ये हो जाएगा तेरह बटे में पाँच। तो तेरह बटे पाँच हमारा आंसर हो गया। ठीक है, तो देखो ऐसे इन टाइप के, बाकी इसमें देखो तीन नंबर दिए हैं, तीन के अलावा अगर यहाँ पे और नंबर दिए जाते हैं तो ऐसे ही इसको सॉल्व करना है। ठीक है, तो ये वाला टाइप भी हो गया। अब अगला टाइप है ये वाला। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे? देखो इसको सॉल्व करने के दो तरीके हैं। एक तरीका तो ये है कि ये जो दिया है ना दो से ही तीन बटे दो, तो इस नंबर को, ये जो पूर्ण संख्या है इसको अलग कर दो, इसको अलग कर दो। कैसे? जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि इसको, इसके बदले में ऐसे लिख सकता हूँ दो से ही तीन बटे में दो प्लस इसको लिख सकता हूँ तीन प्लस पाँच बटे में सात। इसको ऐसे लिख सकते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं। अब क्यों लिख सकते हैं? क्योंकि आपको पता होगा कि इसके साथ में क्या होता है, गुणा होता है, इसके साथ में प्लस होता है, तो दो दूनी चार और तीन कितना होगा, सात बटे में दो। वैसे ही यहाँ पे भी करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, देखो यहाँ पे कुछ नहीं है तो एक मानेंगे ना, तो दो से गुणा करेंगे यहाँ पे भी, तो ये हो जाएगा दो दूनी चार और तीन सात। तो यहाँ से भी इसको सॉल्व करेंगे तो सात बटे दो ही आएगा। तो ऐसे करो या ऐसे करो एक ही बात है। अब देखो ये जो पूर्ण संख्या है उसको अलग जोड़ दो तो तीन और दो ये हो जाएगा पाँच, और ये जो भिन्न वाली संख्या है तीन बटा दो प्लस पाँच बटा सात, इसको अलग जोड़ दो। अब हर समान करेंगे तो इसको सात से गुणा करेंगे, इसको भी सात से, इसको दो से गुणा करेंगे, इसको भी दो से, तो ये हो जाएगा पाँच प्लस सात तीन इक्कीस बटा सात दूनी चौदह प्लस पाँच दूनी दस प्लस सात दूनी चौदह, तो ये चौदह हो गया। फिर यहाँ पे पाँच प्लस ये हो जाएगा इक्कीस और दस, ये हो जाएगा इकतीस बटे में चौदह। फिर यहाँ पे देखो भिन्न बन गई तो दोबारा यहाँ पे चौदह से गुणा करेंगे तो यहाँ पे भी करना होगा, तो चौदह पंजे कितना होता है सत्तर प्लस इकतीस बटे में चौदह, तो ये हो जाएगा यहाँ पे एक और सात और तीन दस, तो ये हो जाएगा यहाँ पे एक क्या कर दिया मैंने यहाँ पे, ये हो जाएगा एक और सात और तीन दस, तो एक सौ एक बटे में चौदह हमारा आंसर हो जाएगा। या तो इसको ऐसे कर सकते हैं या ऐसे नहीं करना है तो पहले इसके साथ में गुणा, इसके साथ में प्लस, तो दो दूनी चार और तीन कितना होगा सात, तो सात बटा दो ये हो गया, प्लस इसको गुणा कर दो तो सात तीन इक्कीस और पाँच कितना हो जाएगा छब्बीस बटे में सात। अब हर समान करना है तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा इसको मुझे सात से गुणा करना होगा और इसको दो से गुणा करना होगा, ठीक है, क्योंकि इन दोनों का सात दो और सात का एलसीएम कितना आता है चौदह आता है, तो इसीलिए चौदह करने के लिए इसको सात से गुणा किया, इसको दो से गुणा किया। अब ये हो जाएगा यहाँ पे फोर्टी नाइन अपॉन सात दूनी चौदह प्लस ये हो जाएगा छः दूनी बारह को दो, दो दूनी चार और एक पाँच बटे सात दूनी चौदह। अब इसको जोड़ेंगे तो नौ और दो ग्यारह को एक पाँच चार नौ और एक दस, तो एक सौ एक बटे चौदह यहाँ से भी आ रहा है, ठीक है। तो दोनों तरीके आपको मैंने यहाँ पे बता दिए, तो जो भी तरीका आपको अच्छा लगे उससे आप सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो माइनस के लिए सेम टू सेम यही प्रोसेस हमें करना है, केवल यहाँ पे जहाँ पे प्लस है वहाँ पे माइनस कर देंगे, जैसे इसमें जोड़ रहे थे ना तो उसमें घटा देंगे। जैसे ये वाला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा तो पहले हर समान करेंगे, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि पंद्रह है तो यहाँ पे भी पंद्रह से गुणा करेंगे, यहाँ पे ग्यारह है तो यहाँ पे भी ग्यारह, यहाँ पे भी ग्यारह से गुणा कर दो, तो ये कितना हो जाएगा पंद्रह नंबर एक सौ पैंतीस बटे में ये हो जाएगा ग्यारह पंचे पचपन और ग्यारह कम ग्यारह और पाँच कितना हो जाएगा ये? ये हो जाएगा सोलह। एक सौ पैंसठ माइनस ग्यारह चौको चवालीस बटा में ये भी कितना हो रहा है, एक सौ पैंसठ हो जाएगा। अब देखना कैलकुलेशन कहीं पे मिस्टेक हो सकती है, ठीक है। अगर मिस्टेक हो रही है तो आप इसको खुद ही चेक करना। फिर इसको माइनस करना, मतलब एक सौ पैंतीस माइनस चवालीस बटे में, क्योंकि हर तो समान हो गया ना। अब इसको सॉल्व करना है तो कितना आ रहा है ये एक और तेरह में से चार गया नौ, तो ninety one upon one six five हमारा आंसर होगा, ठीक। तो सेम टू सेम वही जैसे हम प्लस में कर रहे थे, तो अगर आपको प्लस वाला समझ में आ गया तो माइनस वाला आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। जैसे ये वाला है तो तीन और छः है, तो छः तो ऑलरेडी है, देखो तीन के पहाड़े में आता है, मतलब अगर मैं इसको दो से गुणा करता हूँ तो तीन दूनी छः होता है, तो हर समान हो गया, तो यहाँ पे हो जाएगा पाँच दूनी दस बटे में छः माइनस सात बटे में छः। अब दस में से सात माइनस करेंगे तो तीन बटे में छः, तो तीन बटे छः मतलब एक बटे दो हमारा आंसर होगा। वैसे ही यहाँ पे भी करेंगे तो आठ दूनी सोलह प्लस एक, तो ये हो जाएगा सत्रह बटे में दो माइनस आठ तीन चौबीस और आठ तीन चौबीस और पाँच कितना हो जाएगा उनतीस बटे में आठ। अब हर समान करने के लिए इसको चार से गुणा करेंगे क्योंकि चार दूनी आठ, तो यहाँ पे भी आठ है, तो यहाँ पे भी करना होगा। फिर इसको सॉल्व करके देखना, तो ये आपके लिए होमवर्क है और आप इसमें कमेंट करके बताएंगे कि कितना आंसर आ रहा है इसका। वैसे इसको सॉल्व करना है तो देखो यहाँ पे छः इनका एलसीएम आएगा क्योंकि दो तीन और छः का एलसीएम छः होता है, तो इसको मुझे छः बनाने के लिए तीन से गुणा करना होगा तो यहाँ पे भी करेंगे, और इसको दो से गुणा करना होगा तो यहाँ पे भी करेंगे। तो ये हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह माइनस छः दूनी बारह माइनस सात और बटे में छः। अब क्या करेंगे, इसमें से पहले ये दोनों को सॉल्व कर दो, तो पंद्रह में से बारह माइनस करेंगे तो ये आएगा प्लस का कितना तीन, फिर माइनस सात बटे में छः हो जाएगा। अब इसमें से ये माइनस करेंगे तो देखो माइनस तो हो जाएगा बट बड़े वाले नंबर का साइन आएगा, तो माइनस सात माइनस मतलब सात बड़ा नंबर है तो माइनस चार होगा बटे में छः। फिर दो से काटेंगे तो ये होगा दो, ये होगा तीन, तो माइनस दो बटे तीन हमारा आंसर हो गया। ठीक है, तो ऐसे हम भिन्नों को घटा सकते हैं। अब इसमें कोई भी स्टेप समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो ठीक है, अब भिन्नों का गुणा कैसे करना है इसके बारे में डिस्कस करते हैं। अब देखो भिन्नों का गुणा करना सबसे आसान है। जैसे भिन्नों का जोड़ में हमें हर समान करना होता था ना, बट यहाँ पे ऐसे कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे डायरेक्ट अंश का गुणा अंश के साथ में होता है और हर का गुणा हर के साथ में होता है। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं दिख रहा है तो यहाँ पे एक मान लो। अब डायरेक्ट इसमें ऐसे कर सकते हैं कि पाँच गुणा एक अंश का अंश के साथ में और हर का हर के साथ में, तो ये हो जाएगा पाँच बटे में छः। जैसे ये दिख रहा है यहाँ पे तो अंश का अंश के साथ में, हर का हर के साथ में, तो पाँच गुणा दो ये हो जाएगा दस और सात गुणा तीन तो ये हो जाएगा इक्कीस। वैसे यहाँ पे दिख रहा है दो से ही एक बटा चार, तो पहले इसको सॉल्व कर दो तो यहाँ पे गुणा होगा, यहाँ पे प्लस, तो चार दूनी आठ और एक नौ, तो ये हो रहा है नौ बटा चार, मतलब सात गुणा नौ बटा चार, तो बटे में कुछ नहीं है तो एक मानेंगे, तो अंश का अंश के साथ में, तो सात नौ में तिरसठ बटे में चार, तो ये आंसर हो गया। वैसे अगर इसको सॉल्व करना है तो देखो कितने भी नंबर हैं, केवल हमें ये ध्यान रखना है कि अंश के अंश के साथ में गुणा होता है और हर का हर के साथ में, तो सात ती कितना होगा इक्कीस। या तो ऐसे कर दो या तो आपको यहीं पे दिख रहा होगा, देखो इन सबको मैं मिटा देता हूँ एक बार। यहीं पे आपको एक चीज़ दिख रही होगी, यहाँ पे अंश में तीन है, यहाँ पे नौ है, तो पूरा गुणा करने से अच्छा है यहीं पे इसको काट दो, तो यहाँ पे ये चीज़ हो जाएगी तीन। अब देखो कोई भी नंबर कट रहा है क्या, नहीं कट रहा है, तो फिर गुणा कर दो, तो यहाँ पे ये हो गया एक, तो एक कम एक गुणा सात, तो सात एकम सात ही हो गया, और बटे में पाँच गुणा दो दस, दस गुणा तीन, तो दस तीन तीस, तो यहाँ पे हो जाएगा सात बटे में तीस हमारा आंसर। वैसे इसको सॉल्व करना है तो पहले इसके साथ में गुणा फिर इसके साथ में प्लस, तो चार दूनी आठ और तीन कितना हो जाएगा ये ग्यारह बटे में चार इंटू छः तीन अट्ठारह और पाँच कितना हो जाएगा अट्ठारह और पाँच ही हो जाएगा तेईस और बटे में छः। ठीक है, अब देखो ये किसी से भी कट रहा है क्या, नहीं कट रहा है, तो यहाँ पर डायरेक्ट गुणा कर दो, ग्यारह तीन तैंतीस, ग्यारह दूनी बाईस और तीन कितना हो जाएगा पच्चीस और बटे में छः चौको चौबीस, तो ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है, तो गुणा में क्या करना है, केवल अंश का अंश के साथ में और हर का हर के साथ में डायरेक्ट करना है, हमारा आंसर निकल आएगा। अब देखो भाग कैसे करना है, भाग करना भी बहुत आसान है। जैसे आपको यहाँ पे भाग दिख रहा है ना, तो ये जो भाग है इसको हमें गुणा में चेंज करना होता है। अब कैसे गुणा में चेंज करेंगे, देखो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा भाग है, अगर इसको मुझे गुणा में चेंज करना है तो ये जो नंबर है ना इसका उल्टा हो जाता है, मतलब तीन बटा चार है तो यहाँ पे हो जाएगा चार बटे में तीन। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं बारह गुणा तीन बटा चार की जगह चार बटे तीन, बस यही करना है। फिर गुणा करना तो आपको आता ही है कि हर का हर के साथ में, अंश का अंश के साथ में, तो देखो तीन से इसको काटेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा चार, तो चार गुणा चार ये हो जाएगा सोलह और बटे में यहाँ पे एक गुणा एक तो एक ही है, मतलब सोलह हमारा आंसर होगा। वैसे ही सेम टू सेम इसको चेंज करना है तो देखो आठ बटे तीन जैसा था वैसे ही रहेगा। अब ये भाग है तो इसको गुणा लिख दो और ये जो संख्या है इसका उल्टा कर दो, ठीक है, बाकी देखो किसी से कट रहा है क्या, ये दो से कट जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा तीन, यहाँ पे होगा चार, तो ये बचा चार बटे तीन गुणा पाँच बटे में तीन। अब डायरेक्ट गुणा कर दो तो पाँच चौको बीस बटे में तीन तीन नौ, ठीक है, तो ये वाला भी हो गया। फिर अगर मुझे इसको सॉल्व करना है तो पहले इसको सॉल्व कर दो, तो पाँच भागा यहाँ पर लिख सकते हैं सात दूनी चौदह, सात इक्कीस और चार ये हो जाएगा पच्चीस, तो पच्चीस बटे में सात ही हो रहा है। फिर क्या करेंगे, भाग को गुणा में चेंज करेंगे तो इसका उल्टा मतलब सात बटे में पच्चीस। अब पाँच से इसको काटेंगे तो यहाँ पे पाँच, तो सात बटे पाँच हमारा आंसर हो गया, ठीक है। अब इसको भी वैसे ही सॉल्व करेंगे तो पाँच तीन पंद्रह एक सोलह, सोलह बटे में पाँच, अब यहाँ पर भाग तीन एकम तीन और दो पाँच, पाँच बटे में तीन। अब भाग को गुणा में चेंज कर दो तो सोलह बटे पाँच गुणा तीन बटे पाँच, ठीक है। अब इसको सॉल्व खुद ही कर सकते हो। अब लास्ट वाला क्वेश्चन जैसे इसमें है तो इसमें देखो दो बार भाग दिया है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि पहले हमें यहाँ से शुरू करना है, इनको छोड़ दो, इन दोनों को छोड़ दो। अब ये जो भाग है इसके बदले हम यहाँ पे गुणा करेंगे, तो ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा पाँच बटे तीन भागा चार बटे पाँच गुणा ये हो जाएगा सात बटे में छः, सात बटे में छः हो गया, ठीक है। अब अगर देखो इसको अगर मैं दो से काटता हूँ तो यहाँ पे हो गया दो, यहाँ पे हो गया तीन, तो इसको मैं लिख सकता हूँ पाँच बटे तीन भागा सात दूनी चौदह और पाँच दिए पंद्रह। अब देखो वही चीज़ होगी ना कि भाग को गुणा में चेंज करना है तो पाँच बटे में तीन गुणा ये हो जाएगा पंद्रह बटे में चौदह, फिर तीन से काटेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा पाँच, तो पाँच पंजे ये हो जाएगा पच्चीस और बटे में यहाँ पे हो जाएगा चौदह, तो ये वाला हमारा आंसर हो गया, ठीक है। या इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि पहले अगर मुझे इसको चेंज करना है तो यहाँ पे ये हो जाएगा पाँच बटे में तीन। अब देखो इसका हमें उल्टा करना होगा, बट आपको ये ध्यान रखना है यहाँ पे कि ये पूरा होगा, ठीक है, तो उसमें प्रॉब्लम होगी, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ इसको यहाँ से सॉल्व करेंगे, तो आगे से सॉल्व करेंगे तो तब हमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ पे देखो हमने भिन्नों का जोड़ घटाना गुणा और भाग करना सीख लिया। अब देखो इसमें किसी भी स्टेप में अगर आपको कोई दिक्कत आती है या कोई भी क्वेश्चन आपके पास है और उसका सही आंसर नहीं आ रहा है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।